सभी को मेरा खतियानी जोहार। आज हम महिला के टॉपिक पर बात करना चाहेंगे, ठीक है, महिला के बारे में बात करना चाहेंगे। और महिला के बारे में बात करने से पहले हम कुछ डाटा है, फैक्ट्स है जो हम सबके सामने बताना चाहेंगे। 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें 543 543 सीटों पे एमपी का चुनाव हुआ, ठीक है। और 543 में जो हमारे एमपीज बने उसमें से सिर्फ 74 चौहत्तर महिला एमपी है। बल्कि पूरे भारत में महिला का जो आबादी है वो 48 परसेंट है, 48.5 परसेंट, ठीक है। मतलब 50 परसेंट से बस डेढ़ परसेंट कम है, लगभग 50 परसेंट आप मान सकते हैं, ठीक है। और जहां आबादी 50 परसेंट है वहां कम से कम 30-40 परसेंट तो महिला की आबादी होनी चाहिए ना, कि 30-40 परसेंट तो रिप्रेजेंटेटिव जाना चाहिए। क्योंकि और इसमें भी अगर आप कहें कि नहीं महिला हो या पुरुष हो तो क्या फर्क पड़ता है, इसका सबसे अच्छा जो हमारे पास उदाहरण है वो वेस्ट बंगाल है। जो चौहत्तर एमपीज चुने गए हैं उस चौहत्तर एमपीज में महिला एमपीज में सबसे ज्यादा एमपी वेस्ट बंगाल से, क्योंकि वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री महिला है। और ये जग जाहिर है, एक महिला के बारे में जितने अच्छे से एक महिला सोच सकती है पुरुष नहीं सोच सकते। जहां हमारी आबादी आधी है, जब हाँ हमारे रिप्रेजेंटेटिव ही नहीं है उस जगह पे जो हम लोग के बारे में हमारी समस्याओं को, हमारी पीड़ाओं को उस जगह तक पहुंचा सके, हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि महिला सशक्तिकरण हो सकता है। एक महिला जिन चीजों से गुजरती है, और इन चौहत्तर में भी मैं मतलब मैंने पूरा तो गो थ्रू नहीं किया, लेकिन I can bet कि हंड्रेड परसेंट, ठीक है, कि इन चौहत्तर में से फिफ्टी परसेंट ऐसी महिलाएं होंगी जिनका पहले से पॉलिटिकल बैकग्राउंड रहा है, मतलब या तो उनके पिता रहे हों या तो पति रहे हों राजनीति में, उन्हीं को टिकट दिया जाता है। किन्हीं के पति मर गए तो बीवी को टिकट दिया जाएगा। क्यों, हमारी अपना कोई आइडेंटिटी नहीं है क्या? 80 टू 90 परसेंट ऐसी महिलाएं होंगी जिनका राजनीतिक बैकग्राउंड रहेगा, उनके पति कभी एमपी रहे हों या एमएलए रहे हों या फिर उनके पिता रहे हों। जब नए लोग जा ही नहीं रहे हैं जो उन समस्याओं से जूझे हों, कहते हैं ना kids born with silver spoon, ठीक है, जिन्होंने कभी वो दुख पीड़ा देखा ही नहीं, वो समस्याओं को क्या समझ सकते हैं, वो समस्याओं को हमारी दूर करेंगे, क्या समझेंगे किस तरह की समस्याएं महिलाएं जूझती है सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से, रोजगार के दौरान। कोई कहता है कि रोजगार का मतलब सिर्फ सरकारी नौकरी नहीं है। हाँ, सरकारी नौकरी रोजगार का मतलब नहीं है। अगर हमको प्राइवेट नौकरी में भी पचास हजार रुपये इनकम मिले और इज्जत मिले तो।
हम धनबाद के निवासी हैं। धनबाद में मेरे संपर्क में कुछ लोग हैं जो लोग यहाँ काम करते हैं ना प्राइवेट सेक्टर में, तो उनका अर्निंग है यहाँ पे पता है कितना सैलरी दिया जाता है? पाँच हजार रुपया। सुबह नौ बजे जाओ, रात के सात बजे आओ। तो इसको रोजगार कहेंगे क्या? मोबाइल का रिचार्ज तक नहीं करवा सकता इंसान इतने इनकम में। शिक्षा की तो हम बात ही छोड़ दें। और ये बात कहीं गलत नहीं है कि पुरुषों, स्त्री जो है पुरुष के तुलना में ज्यादा ईमानदार होती है, ज्यादा भावनात्मक होती है, ज्यादा चीजों को समझने की क्षमता रखती है। या अभी भी हम मनुस्मृति को मान रहे हैं कि हम महिला पुरुष के बराबर नहीं, इसलिए उसको बराबरी का अधिकार नहीं दिया जा सकता है। सबसे बड़ा समस्या ये है ना कि राजनीति में, खास करके राजनीति में मौका ही नहीं मिलता है, अपना प्रतिद्वंदी खड़ा ही नहीं करना चाहते हैं कोई। जब उनको लगता ना कि आप उनको बराबर का टक्कर दे सकते हैं, तब तो और ज्यादा फोकस दिया जाता है ताकि आप उस जगह तक पहुंच ही ना सकें। विरोधी और विद्रोही हमारे ही समाज के कुछ लोग हैं जो तैयार करते हैं। एक बात बताइए, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, हम एक कुछ बात बताना चाहते हैं। मुझे किसी ने बताया था कि नेता वो चीज होता है कि वो जब चाहे आपके कंधे पे पीठ थपथपा के आपको आसमान में चढ़ा देगा और जब चाहे तो तुम्हें अपनी औकात दिखा देगा। ठीक है, ऐसा मतलब कोई समझा रहे थे कि नेता लोग ऐसा ऐसा करते हैं। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है। अगर कोई किसी इंसान में घमंड है या ऐसा कुछ है तो आप ऐसा करके अगर उनको वास्तविकता का ज्ञात कराते हैं तो इससे अच्छी बात कुछ नहीं हो सकती है। मगर क्या हम जनता को भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम जिस नेता को खड़ा करते हैं अगर वो काम ना करे तो हमें भी उन्हें वास्तविकता का ज्ञात कराना चाहिए और आसमान से जमीन पर ले आना चाहिए? क्या हमारी ये भूमिका नहीं है? हम क्यों नहीं ऐसा करते हैं? हमें करना चाहिए ऐसा। और हमें एक चीज बहुत अच्छे से सीखनी चाहिए, बहुत प्यार से बात करो सबसे, लेकिन करो वही जो हमारे लिए सही है, जिससे हमारा विकास हो, हमारे बच्चों का विकास हो, हमारे समाज का विकास हो, ना कि कुछ लोगों का सिर्फ विकास हो। और ऐसा कोई भी इंसान जिसको आपने खड़ा किया और अगर वो उस चीज की भूमिका, जिस भूमिका के लिए आपने उसको खड़ा किया और अगर उस भूमिका पे नहीं खड़े उतरता है तो उसको भी जमीन पे लाया जाए, चाहे वो कोई भी हो, हम हो, आप हो, कोई भी हो।
हर चीज की एक भूमिका है, एक योगदान है, जिसके लिए किसी चीज को इंसान बाल बच्चा से भी कुछ उम्मीद रखता है ना जी, कि हाँ बाल बच्चा से हम ये उम्मीद रखते हैं, ये एक्सपेक्टेशंस मेरा पूरा करेगा, नहीं तो फिर हम बैकअप ऑप्शन। तो जब हम किसी को चुन रहे हैं जिस काम के लिए, और अगर हमको ऐसा लगता है, एक बात बताओ कि अगर हमें लगता है कि नहीं हेरिडेटरी जो वंशावली होती है उसी में अगर वो गुण है, तो फिर हमको तो लगता है ये क्या जरूरत है प्रजातंत्र डेमोक्रेसी का। राजा का बच्चा राजा, वो लोग ज्यादा अच्छा था, कम से कम कंफर्म था कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, और ये भी चीज डिसाइडेड था, सुनेगा नहीं सुनेगा चलो कोई बात नहीं, अपना नियति मान लेगा आदमी। मेरा समस्या सुना तो अच्छी बात, नहीं सुना तो समझ लेंगे कि हमारी नियति है ये, क्या कर सकते हैं, राजा साहेब हैं वो। है तो हमारे यहाँ प्रजातंत्र, democracy, government by the people, of the people, for the people. But here nobody is thinking about the people. Everybody is just concerned about their pocket, about their growth, that's it, about their kids' growth, nothing else. We are just a vote bank who are being used by the politicians by saying some cheesy words to us, that's it. कुछ मीठी मीठी बातें करते हैं, जो कुर्मी है उनके सामने खोट्टा में बात कर लिए, हम लोग को लगता है अरे बाप को बाप हमारा अपन लोग लगे, हमारे बारे में बात करते, हमरे विकास करते। लेकिन यदि हमनी बात तो जाना ही है कि वो हमनी का विकास नहीं करते, तो हमनी में ये क्षमता काहे नहीं कि हमनी ओकर विरोध करे पारिया? काहे? खाली पार्टी चेंज नेता कर सकल है? जनता को व्यक्तित्व और व्यक्ति टके देख के वोट दी, और एक बार मौका दी, और यदि उ लोग तो काम नहीं करो तो दोबारा उ लोग के वोट नहीं देना हो। चाहे पार्टी चेंज कर ले, चाहे माटी चेंज करके चाहे यहाँ से वहां चल जाए, कोई नहीं। यदि कोई भी पार्टी ऐसा काम करे तके तो एग्जाम्पल सेट करबे कि कैसन समाज के होना चाहिए, पार्टी के कैसन। तो हम एग्जाम्पल दियो ना, एगो छोटा मोटा एग्जाम्पल दियो। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गलत कर ले, विरोध कर लिए हमने, परिणाम प्रदेश अध्यक्ष बदला ले। लेकिन यदि नियति मान के यदि तुम चुपचाप बैठी रही तो ऐसा नहीं होई तले। क्यों भी गलत करो आवाज उठाओ, ओकरा पता चलना चाहिए तो यदि गलत करबे तो तोर संगे हमने नहीं डढ़ा लियो। और सर्वस्व जनता है के यार, क्यों ना है सो भी नहीं हमने के यहाँ से, मतलब झारखंड के मजाक बना दिले सो भी नहीं मिल गया। जेकरा जैसन मन करे काम करे है, अधिकारी अपन हिसाब से एकदम उटपटांग काम करना है, ठीक है, नेता के अपन हिसाब से जैसा एकदम हाँ बस इलेक्शन के टाइम पे दो महीना पहले आ जाना, उसके बाद कोई लेना देना। और हमनियो तो नियति नियत एक्सेप्ट करके बैठी रहले कि जेटा है वो यहाँ की करबै, कपार है इटा लिखा ले एकर कपार है ना है। हमनी कपार बहुत अच्छा हो कि हम झारखंड जैसे राज्य में पैदा है लिए, अपार खनिज, इतना वर्चस्वमान जगह में हमने पैदा है लिया, हमनी तो पैदाइशी अमीर लग गया। लेकिन कुछ लोग है वो अमीरियत और वो पैसा टाके वो जेटा कर हमनी हकदार लग गया, हमनी से वो हक टा छीना है।
और उटा हमनी के ना हेवे लेती को हमार अधिकार हमका दिए ले तो व्यक्तित्व कहे कि ना, जहाँ दस गो ईमानदार रहबे ना वहाँ बेईमान लोग खातिर जगह नहीं बाचते, और जहाँ दस गो बेईमान रहतो ना वहाँ ईमानदार लोग खातिर जगह नहीं बाचते। तो जनता ज्यादा है, नेता ज्यादा ना है। हमनी कैसन बनाए है तो कि यदि झारखंड में बाबू राजनीति करना हो, यदि झारखंड में तोरा शासन व्यवस्था चलाना हो, तो तोरा झारखंड के बारे में सोचे हो तो झारखंड कर हित के बारे में सोचे हो तो झारखंड कर विकास करे ले तो तो अबे पाँच साल झुनझुना हिलावे और ओकर बाद यदि कहबे कि हमका वोट दे, हमार समय कम हले नहीं, पाँच साल बहुत समय है कोनो भी जगह टाकर विकास करे खातिर। और यदि तुम पाँच साल विकास नहीं करे पारबे तो पाँचों सौ साल तोरा दे दले तुम विकास नहीं करे पारबे। चल घरवा नहीं बन सकल है, कलम टा तो टढ़ाई तले यदि तुम पाँच साल ढंग से क्यों काम करे तले तो। कहाँ है लोकल लोग, जीवन भर संघर्ष करे में पार हो जाए। कुछ ही लोग है सब चीज के एकदम हड़प के बैठल हो, एकदम बपौती संपत्ति नियर। और हमनी कर काम है गेलो जीवन भर ओकर पेछू पेछू घूरना, लेकिन ऐसा ना हेवल देवे हमनी। हमनी के रोजगार चाहिए, हमनी के स्वास्थ्य चाहिए, हमनी के अच्छा सुविधा चाहिए, ईमानदारी से काम चाहिए, और हर काम में ईमानदारी चाहिए, बिना पैरवी कर काम चाहिए कि कोनो भी लोग जीते तो ओकर काम होना चाहिए। हमनी से देशटा है, हमनी सब लोग गिला से, और ये बात तो हमनी के समझे ले तो। अरे बात तो हम कह रहे हो, झंडा नहीं डोना हो कोकरो, अपन बात ताके रखे को और मजबूती कर संगे रखे को। यदि हमार से कोनो भी बात तोरा ऐसा बुझाओ कि हम गलत कह रही हो तो हमार बात के जरूर सुधारे कर कोशिश करिए, बताइए। इतने कह के हम अपन बात के विराम करो। बात तो बहुत कुछ हो के है खातिर, जब लोग गिले नौकरी करे ना ओकला के नौकरियों आसानी से नहीं करल रहे यहाँ के लोग गिला के। सरकारी हॉस्पिटल इलाज कराए तो पैरवी चाहिए, तोरा नौकरी टा सही जगह तोरा ड्यूटी में उठा खातिर पैरवी चाहिए, ऑडिट हो तो उठाऊं तोरा पैसा दिया को कोनो चीज ढंग से है वो हो कहाँ।
आज जैसन चलो हो ना, यदि ऐसने चलते रहतो तो सब पूरा जीतो हमनी खातिर। जो झारखंडी लोग है, झारखंड कर लोग है, और हमनी तो यहाँ करे हैं, जे दूसरा जगह से आइले वो तो वहाँ जाइयो सकलो, हमनी कहाँ जीवे, ककर दुआर तरे जीवे ना ककर घर जीवे। विचार करिए हमारे बात से, थोड़ा धीर बन, गंभीर बन, विचार कर, विमर्श कर, कर ओटे जटा हमनी खातिर अच्छा लगो, तोर खातिर अच्छा लगो, तोर गिदर खातिर अच्छा लगो, एक दिन खातिर नहीं, हमेशा खातिर अच्छा होना चाहिए आवे वाला पीढ़ी टाकर। अच्छा अच्छा खाली बात करे वाला हमनी के लोग नहीं चाहिए, अच्छा काम करे वाला चाहिए। तो हमारे से अच्छा बात मत कर, मत जो कोनो मीटिंग है, लेकिन काम टा करना, तोरा जरूरत नहीं पड़तो दस गो मीटिंग करे कर, प्रचार प्रसार करे कर। जोहार झारखंड, विचार करिए।